नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूं आज के इस नए यूट्यूब की वीडियो में। तो हम बात कर रहे थे नोजोड के ऊपर, ठीक है। कल हमने डिस्कस किया कार्सिनोसिनम के ऊपर, बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है, आपने अभी तक नहीं देखा तो उसको जाकर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है कार्सिनोसिनम, इंसान की ज़िंदगी बदल सकती है। तो बात करते हैं आज morbillinum, एक छोटा सा नोजोड है, शॉर्टकट में बताऊंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये मिजल्स के वायरस के इन्फेक्शन से जो बना है, जो स्किन का लीजन बनता है, उसको पोटेंटाइज करके बनाया जाता है, इसलिए नाम है morbillinum, ठीक है। ये सीज़न में जो वसंत ऋतु आता है या फिर विंटर सीज़न के बाद जितने भी जो कहीं पर भी कोई सीज़न हो, जो वसंत ऋतु में जो जो इन्फेक्शन होता है, ख़ास करके स्किन का लीजन हो या फिर सर्दी ज़ुकाम खांसी वायरल इन्फेक्शन जितने भी हो, कोरोना के बाद उसी की कैटेगरी का जितना भी वायरल इन्फेक्शन आता है वो सब में कारगर है। उसको प्रिवेंटिव के रूप में आप दे सकते हैं, ख़ास करके मीज़ल्स के। मीज़ल्स तो खैर अभी सबको नहीं होता, लेकिन वायरल इन्फेक्शन के लिए जितना भी आता है ड्रग, उनमें से मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रिवेंटिव अगर कोई है तो morbillinum है। आप उसको बेझिझक दे सकते हैं। जैसे कि मीज़ल्स का सिम्टम कुछ है, रैशेस आता है स्किन में, छोटे छोटे दाने दाने करके लाल लाल दाने रैशेस आता है। उसके अलावा सर्दी ज़ुकाम खांसी बुखार बदन दर्द सर दर्द, ये जितने भी सिम्टम्स है वायरल इन्फेक्शन का, उन सब के लिए आप दे सकते हैं एज ए प्रिवेंटिव। थोड़ा सा होने से पहले या फिर आपके एरिया में किसी को हुआ है, अगर एपिडेमिक आपके एरिया में फैला हुआ है, तो उसके हिसाब से आप ये वायरल को जो फीवर है या फिर जो भी उसके रिलेटेड सिम्टम्स है उसको प्रिवेंट करने के लिए आप दे सकते हैं। बहुत ही बढ़िया काम करेगा morbillinum. अब क्योंकि ये नोजोड है, आप इसको डायरेक्टली 200 में यूज़ करना बेटर रहेगा। 200 दिन में दो बार करके बस दो ही दिन दीजिए, ज़्यादा मत देना। छोटे बच्चे हैं तो एक ही दिन काफ़ी है, हो सके तो दो दिन दे सकते हैं, लेकिन एक या दो बूंद देना, उससे ज़्यादा मत देना। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नोजोड है। तो जो आपका मेन दवाइयाँ जो चल रहा है सिम्टोमेटिकली, उसके साथ आप इसको दे सकते हैं, लेकिन जिस दिन आप morbillinum दें उस दिन दूसरी दवाइयाँ मत देना। बाकी उसके ख़त्म होने के बाद दो दिन के बाद बाकी की दवाइयाँ दे सकते हैं या उससे पहले दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप जो कंडीशन क्रिटिकल उतना नहीं है उस समय इसको देना, ये चीज़ आप ध्यान में रखना। या तो प्रॉब्लम बहुत स्टार्ट हो, स्टार्ट होने से पहले आप दे सकते हैं, या फिर थोड़ा कॉम्प्लिकेशन जो है उसको ख़त्म होने के बाद आप उसको दे सकते हैं। ये दोनों चीज़ें आप याद रखना। morbillinum जैसा काम करने वाला और कुछ बेहतरीन दवा है, जैसे कि बेलाडोना है, पल्सेटिला है, और एपिस दिया जा सकता है, आर्सेनिकम एल्बम, जेल्सीमियम, ये ऐसे बहुत सारी दवाएं हैं जो कि उसी संदर्भ में काम करेगा मीज़ल्स को प्रिवेंट करने के लिए, या फिर हो चुका है तो उसके जो प्रोसेस है, उसके जो कंडीशन है, उसके जो भी कॉम्प्लिकेशंस है, उसको तुरंत ख़त्म करता है। मोस्टली पल्सेटिला यूज़ होता है as a measles curative process में।
फिर उसको जड़ से ख़त्म करने के लिए जो जो उसके दाने आते हैं उसको ख़त्म करने के लिए जो चिन्ह रह जाते हैं, जो स्मॉल पैचेस रह जाते हैं, उसको साइलिशिया आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि पल्सेटिला का कॉम्प्लीमेंट्री है, वो क्रॉनिक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट दवाएं हैं जो कि आप मीजल्स प्रिवेंशन के लिए दे सकते हैं, और मीजल्स हो भी गया है तो भी बहुत बढ़िया काम करेगा। मॉर्बिलिनम वैसे यूज़ होता है, जितने भी तरह का वायरल इन्फेक्शन है आप उसको बेखूबी यूज़ कर सकते हैं एज ए प्रिवेंटिव। तो उसको याद रखिए, 200 is ideal potency for that. दिन में दो बार दो दिन करके देखिए, छोटे बच्चे हो तो एक एक बूंद करके दीजिए, बड़े हो तो दो तीन बूंद आप आराम से देख सकते हैं, दो दिन से ज़्यादा मत दीजिए। और अगर हो सके फिर से रिकरेंस होने का आप बचाना चाहते हैं तो पंद्रह बीस दिन के बाद वन एम का एक सिंगल डोज दे सकते हैं। तो ये चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिए। तो छोटा सा वीडियो था मॉर्बिलिनम का, ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस आने वाले दिनों में पेश करने वाला हूँ, तो बिल्कुल बने रहिए मेरे तीनों चैनल्स के साथ। Dr. Santosh Kumar Padhy जो पुराना चैनल है ये वाला, और दो नया channel doctor Santosh and health care international और डॉक्टर संतोष हेल्थ टिप्स। बहुत बढ़िया बढ़िया वीडियोस उसमें आने वाले हैं। आप तीनों को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि जो भी नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले यूट्यूब की तरफ से और आप उसको देख पाए। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।